नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आप सबको धन त्रयोदश की, काली चौदस की, दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। दोस्तों, आप मंत्र विज्ञान में अक्सर सुनते हो, जब भी कोई ज्ञानी पुरुष आध्यात्मिकता के बारे बोलते हैं तो आप सुनते हो कि मंत्र विज्ञान की मदद से, तंत्र विज्ञान की हेल्प से आपका कायाकल्प हो सकता है। और दीपावली, धन त्रयोदशी, महाकाली जी का दिन काली चौदस अपने आप में परिवर्तन का चमत्कार है। आपको अपूर्णता से पूर्णता की ओर ले जाने वाला, आपको फर्श से अर्श तक ले जाने वाला, आपकी जीवन की सब कमियों को दूर करने वाला। आप दोस्तों किसी भी चीज के स्पेशलिस्ट हो, उसी की ढंग से प्लानिंग बनाओ, उसी के बारे सोचो, उसके लिए किसी विशेषज्ञ से भी मशवरा ले लो, पर उसके पश्चात उस प्लानिंग को सक्सेस करने के लिए आप sadhana में लिप्त हो जाओ, sadhana में चले जाओ। ज्यादा मैं इसके ऊपर नहीं जाऊंगा, सीधा मुद्दे की बात पे आता हूं। आपको शनिवार से धन त्रयोदशी से धन त्रयोदशी Saturday ट्वेंटी सेकंड अक्टूबर, बाईस अक्टूबर से एक घी का, एक सरसों के तेल का अखंड दिया जलाना है। और इसके साथ साथ एवरी डे सुबह शाम जो दिए जलाते हो उनको जलाना है। Saturday के दिन जो भी आपके गुरु मंत्र हैं, भगवान कुबेर जी का मंत्र करें। जो डॉक्टर हैं, वैद्य हैं, इस स्टूडेंट हैं मेडिकल के, उनको उस दिन धन्वंतरी भगवान जी का भी ध्यान करना चाहिए।
और कुबेर जी का जो आसान मंत्र है, ओम वित्तवेश्वराय नमः, ओम वित्तवेश्वराय नमः, इस मंत्र का जाप करें जितना कर सकते हैं। और साथ में माँ श्री विद्या जी का, Maa Mahalaxmi जी का जितना भी जाप हो सके करें। और इस दिन से श्री सूक्त की जी, श्री सूक्त के पाठ करना आरंभ करें। शनिवार, रविवार, सोमवार तक 108 पाठ कर लें। Kanakadhara Stotram के पाठ आरंभ करें। Saturday, संडे, मंडे 3 दिन में 108 पाठ पूर्ण कर लें। जिनके लिए ये असंभव है, मुश्किल लगता है, तो महालक्ष्मी जी के मंत्र का जाप करें। ओम श्रीम हरीम शरीम कमले कमलाले प्रसीद प्रसीद शरीम हरीम शरीम ओम महालक्ष्मी नमः। जिनके पास घर में प्राण प्रतिष्ठा युक्त श्री यंत्र हैं, श्री महालक्ष्मी यंत्र हैं, श्री कुबेर यंत्र हैं, महाकाली जी के यंत्र विराजमान हैं, वो उस दिन उन यंत्रों की पूर्ण रूप से पूजा करें। तीनों दिन यंत्रों को पंचामृत से स्नान कराएं और जैसे श्री सूक्त का एक श्लोक बोलते हो, पूजा में करके उसके ऊपर चावल चढ़ाएं, पुष्प चढ़ाएं, कुछ भी करें। और बाकी के जो मंत्र हैं जो आप करते हो उनका भी जाप करें। इस दिन जाप करने से अनंत गुना फल मिलता है। इस दिन ये दोबारा मौका साल बाद आएगा दोस्तों। इस दिन अपने गुरु का ध्यान करते हुए, अपने गुरु से क्षमा मांगते हुए और जो भी उन्होंने आपको sadhana दी है उस sadhana को करें। माँ कृपा करे कि आपकी sadhana सक्सेस हो, आप सफल रहें। अगेन आप सबको happy Diwali, happy Diwali, happy Diwali.